वेल्कम डू फिटनेस विट टेस्टी फूड आप में शेयर कने जारी हूँ रमजान स्पैसल पटेटो रस्पी या आप इसे पटेटो कटलेस भी कह सकते हैं बहुत ही डिलिशस लगता है खाने में तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चार आलू को बोईल करके मैश कर लिए उसमें नमक डाल देना है स्वाध अनुस्तार इसमें वन टिबल स्पून रेड चिली फ्लेक्स डाल दूंगी मैं अगर रेड चिली फ्लेक्स नहीं तो आप यहां पर हरीमिश भी काटके डाल सकते हैं आफ टिबल स्पून यहां पर मैंने जीरा पाउडर और वन डूंगी आलू का और इससे इस तरह राउंड राउंड करके इसका इक की इसना स्वेफ देना है इसको यहां पर आप कोई भी सेसरे से स्वेफ जो भी आपका मन करें अरह सारे आलू की टिक्की बनाकर रख लेना है हमें के बाद इन टिक्क्यों को कॉण्फ आणड कोड कर इसे टिकी काफी क्रच्ची बनती है तो इसके जगा आप चावल काटा भी यूज़ कर सकते हैं इनको हीट कर लेना है अच्छ से इसे बनाने के लिए जो टिकी हमने बनाई थी वो सारी इसमें डाल देना है फ्लेम को आपको लो ही रखना है जान सपेसल पटेटो स्नेक खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है इसे अफ्तार में जरूर बनाए और कमेंट करके मुझे बताए कि आपका रस्पी कैसी रस्पी प्रसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर भी कर दें इसे दो मिनिट लगेगा इनको सीखने में इसके बाद आप इने फ्लिप कर दें आप यहां पे कटलेस का कलर चेंज होने लगा है एक दम गुल्डन ब्राउन कलर आया है सारे कटलेस देख लिए अब मैं यहां पर ले रही हूँ यह सिजवान चटनी इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इन कटलेस में बार आप रमजान में यह पटेटो रेस्पी जरूर ट्राइक करें अगर आप इसे बनाते तो यह सब को जरूर पसंद आएगी अगर आप देही डाले तो यहा बट्राइक करें से लथ जया मैं बार उजेंगी अच महां मु टो यहां प्रीट ए्या जाओcza यहां